अच्छा ने लंबर ये बताओ ये तुमने ये पढ़ रखा है कि 3D Packing Efficiency होती है वो X, Y and Z होती है and layer इसमें जो होती है मैंने या लिख भी रखा है layer आपकी जो होंगी वो दो layer होती है वन, टू, थ्री, और फिर इसके उपर भी एक layer है और फिर इसके उपर भी एक layer है निलमर आपको पर्दाँ है आपने आनंजल का लाट्स के या था आधि कीतना अगया स्लेबस आपका मैं इंपरिटी चैवश Kolle किख रोपिकिंग को गई है अचा पैकिंग हो गईए सीफ इमप्रोटीज बची है फिर वर मैं उन्हें टॉपर्टीज इस इन इस प्र होगिंगोग फिर मैं इसकी प्रोपर्टी जो जो किसकी प्रोपर्टी इस इस संद्सक्राइड कि और तो चलो देखें फिर में आज तुम्हारा विशन् करा देती चैप्टर का कल से वहां से पढ़ा दूगी जहां से टॉपिक बच गया है और एक बार मैं गुरूप पे अलएट मैसेज डाल दूगी कि कल नहीं टॉपिक स्टार्ट होगा बचे हुए टॉपिक का तो प्लीज जोईन एवरीवन क्योंकि किसी बच्चे ने क्लास जोईन नहीं किया है मैं तुमारी अटेंडन्स नोट कर देती हुए सिर्फ तूम आए थे क्लास में बाकी बच्चे आखे लीव कर गए पिर मैं कल से ना कॉस्चन्स प्रैक्टिस करा दूँगी तुम लोग को सॉलर्ड इस्टेट की अब यदू टूछ तुम बढ़ा कि बता देंग पहले पूरा किया-क्या पढ़ चुकिण हो विए थोड़ा कि तुमने पहले पढ़ा है टाइपस of crystalline solid पढ़ा था है crystalline solids 4 type के crystalline solid पढ़े थे आपने ionic solid ठीक है अगर हम ionic solid की बात करें तो यह क्या होते है ionic solid इन पर क्या सा charge होता है ionic compound positive and negative यही पढ़ा होगा है ना next इन में जो force कौन सा force काम करता है electrostatic electrostatic force force of attraction ठीक है और यह कैसे होते है हमारे hard होते है and और example की बात करें तो कौन-कौन से ionic solid इसलिए जैसे KCL MGO NECL KCL CSCL ZNS ZNSO4 ठीक है वो NASO4 NA2SO4 KNO3 और CUSO4 और जो तुमने बोला था वो भी हो सकता है बहुत सारे examples है ठीक है और इनका जो MP और BP होता है वो कैसा होता है बच्चा high high होता है ठीक है न and they are ठीक है installator क्या good conductor होते है electricity के नहीं क्या करने बच्चे आये नहीं तो रिवाइज ही कर लेते हैं थोड़ा पिछला है न रिवीजन हो जाए कल से में नया टॉपिक पढ़ाऊंगी आपका और देखो अगर दूसरा क्या था हमारा कोवलेंट सॉलेट कोवलेंट सॉलेट किसे बोलते हैं जिनके साइटम एक दूझे जोड़ेंट से कनेक्टेट होटे जाए डायमेंड और ग्रेफाइट तो यह जो कोवलेंट सॉलेट सोलेट सोते हैं यह कोवलेंट सॉलेट भी कैसे होते हैं इनका मेल्टिंपोइंट कैसा होता है वेरी हाई होता है ठीक है एंपी एंड बीपी दूसरा इट्स वेरी हाट कैसे होते हैं इट्स वेरी हाट आज बच्चे कहां गए सारे कुछ आइडिया है कुमें डायमेंड इनकी समर्विकेशन में नहीं किसे से कॉंटेक्ट नहीं होतना तो नहीं है आइडिया नहीं है अच्छा आइडिया नहीं है ऐसा ही हो तो वो क्वार्ड्स भी बोलते हैं पता है आपको येस मैं क्वार्ड्स और कौन सा हो सकता है सिलीकन हो सकता है जी आई हो सकता है एस सी आई सी हो सकता है तो मतलब ऐसे बहुत सारे एक्जाम्पल से covalent solid के, ठीक है metallic solid का भी metallic solid का भी BP कैसा होता है, MP, हाई होता है ठीक है न, यहाँ पर BP and MP, इनका भी कैसा होता है हाई होता है ठीक है, ठीक है covalent solid electrical conductivity होती है हम होती है, लेकिन सबसे अच्छी होती है graphite की diamond में भी होती है diamond में भी होती है ठीक है न, तो यह तो तुमारे molecular solids है ठीक है, यह सब पढ़ चुके हो तुम लोग amorphous solid, isotropic and isotropic nature क्या होता है, मालूम है आपको yes क्या होता है, बताओ, थोड़ा सा मैं रहती कि defective induction, वह अगा हम covalent solid में में से कहेंगे, तो direction के हिसाब तो change हो रहेगा लिए amorphous solid के लिए change नहीं होगा, तो covalent solid isotopic होते है और amorphous anisotopic anisotopic होती है, यह बहुत important है से question जरूर आता है और lattice क्या होते हैं lattice को होते हैं ठीक है, जैसे हम क्या मैं इसे lattice बोल सकती हूं यह दोना point हमारे क्या है just like a lattice ठीक है, और बहुत सारे lattice मिलके, क्या बनाते हैं बहुत सारी unit cells को develop करते हैं, है ना, बनलब एक lattice के अंदर कई सारी unit cells हो सकती है, जैसे कि अगर हम इसको ऐसे रखें जैसे कि तो देखो, यहां पर हमारे unit cell develop हो जाएगा बन जाएगा ना इस तरीके से lattice point को जोड़के यह बन गया ठीक है ना, तो मतलब बहुत सारे lattice, बहुत सारी unit cell को develop करने की tendency रखते हैं, ठीक है ना, अब तुमने पढ़ा होगा, इसके बारे में, कि जो एक unit cell होता है, उसमें three is lens होते हैं, ठीक है, है ना, एक unit, एक unit, थोड़ा अच्छे से बना देते हैं, पता नहीं बच्चे कहा हैं आज, तुम अकेले आये हो, जो आये वो भी गाये वो गए, मुझे रखता है बच्चे ने ज़्यादा पढ़ लिया है, है ना, मैं केमिस्टर वाले ग्रोप पर मैस्टर करें तो, मैं मुझे वाली मैस की क्लास कैंसल हो गए जी तो साहते बच्चे को लगा होगा कि केमिस्टर की पर कैंसल होगा, एक बार हमैसेज डॉप कर देती ही मच्चों को, एक minute, जाए जाए कर तो दिया मैंने मैसेस देखते हैं बच्चे आते हैं कि नहीं तो देखो यहां पर आपकी एज लेंट होती है तो यह तो सरने पढ़ाया होगा तो इसको आपने सी माना तो इसके सामने सी आजाएगा तो इसमें एक topic आनल सरने आपको पढ़ाया होगा अगर याद होगा तो type of unit cell पढ़ाये थे हाँ ए नहीं lattice structure के करायते हैं हाँ square होगा एक तो जिसमें सरने पढ़ाया हुआ और एक कोल टू हमेसा बी होता है और ठीटा एक को नाइन्टी डिग्री होता है तो जस्त लाइक हम इस तरीके से lattice point को जोड देते हैं है ना ऐसे 90 डिग्री का एंगल बनता है यह हो गया हमारा ए और यह हो गया हमारा बी सेकेंड सरने पढ़ाया होगा आपको कौन सा हम रेक्टेंगल रेक्टेंगल में ए डज नॉट इकॉल टू बी होता है मुझे लगा किसी ने class जोइन किया अब इसमें जो q होता है वो भी 90 डिग्री होता है फिर थर्ड था आपका hexagonal कुछ याद अरे बच्चा आप कहां थे class क्यों नहीं जोइन किया आपने क्यमस्ती की प्रकाश्चन पता नहीं था class होगी बच्चा गुरूप मैसेज नहीं गया तो देखो hexagonal पढ़ाया होगा सर ने जिसमें था a equal to b और q equal to 60 डिग्री और फिर फोर्थ सर ने बताया होगा rhombus ठीक है इसमें क्या था a equal to b and q does not equal to 90 डिग्री और 60 डिग्री होगा फिर सर ने आपको बताया होगा एक यह बताया थे सर नहीं सारे और q does not equal to 90 डिग्री तो यह होते हैं types of unit cell 2 डिग्री वाले 2D वाले हमारे फिर इसके बाद unit cell बताया हो लेकिन बच्चा एक ही आया है ज्यादा आए नहीं बच्चे पता नहीं कहां है उसने क्या कर दिया आप भी नीजे ही में हो ना यह संब यह नीज वाले बच्चे भी तो नहीं आएं यह कहां है सारे बच्चे छुटियां इंजोई कर रहे हैं क्या भी भी आपके मेस्टर वाले कुप नीट वाले बच्चे नहीं नहीं मैंने एक अलग से गुरूप बना रखा है ना बच्चों का एक और मैसेज कर देती हम फिर भी क्या हो रहा है बच्चे जोएन तो कर रहे हैं जोएन क्यों नहीं हो रहे हैं कुछ बच्चों का नेटवर्क नहीं चल रहा है क्या इश्यू हो रहा है पता नहीं है डून दो चलो मैं रिवाइस करा देती हूं आप दोनों को तो एडलीस आप आये हो तो आपके लिए तो रिवीजन करा दू मैं कोई निकलना में मैं आगे का जो टॉपिक आपकर रह गया है निलंबर और प्रकाश आप दोनों क्लाश जोएन कर ले ना बाकी ब बच गया है डिफेक्ट वाला वहां से शुरू करेंगे अब फिर अंदा जेए के कोशन प्रक्टिस करेंगे एक बच्ची और आ गई है महक महक आपको पदा नहीं था फिटा क्लास है महक ठीक है फिर देखो इसके बाद सर ने तुम्हें बढ़ाया होगा और यूनिट सेल जो मैंने भी बच्चों को पढ़ाया है अब यूनिट सेल के बारे में क्या जानते हो आप इस दे यूनिट सेल अब यूनिट सेल को हम कुछ और भी बोलते हैं प्रिमेटिव यूनिट सेल बोल सकते हैं और सेंटर यूनिट सेल ये कितने टाइप्स के होते हैं बच्चा वो तो इसके क्रिस्टल लैटिस होते हैं एक तो फेस सेंटर होता है दूसरा बोडी सेंटर तीसरा एंड सेंटर ठीक है फिर आपने इसके बारे में बढ़ा होगा वट इस दा सिंपल यूनिट सेल अगर हम सिंपल यूनिट सेल पर बाते हैं इसके कॉर्णर्स पर होते हैं प्रिमेटिव यूनिट सेल भी बोलते हैं ठीक है तो एटम्स ओनली का होते हैं एंड सेंटर भी होता है शायद एंड सेंटर लिखा है बिटा मैंने लिखा हुआ है यह दिखता कैसे अभी बताएंगे अभी बताएंगे कैसा दिखता है मैं आप जेई में होंगी नीट में नीट वाले बच्चे कहां मकार चले गए आज मेरी हाथ नेटवर्क इशी हो रहत है इसलिए भी जोइन की आपका मैसेज भी देखा फिर यहां पता नहीं बच्चों नहीं की क्लास और नीट वाले बच्चों से तो मेरी लास्ट भी बात हुई नाइट में यहां नेट में मैंने उनको मैसेज करके बोला भी है कि चलो बच्चा कल मिलते हैं कलास में पता नहीं की इन्फों में लिंक गया है कि नहीं गया उनके बास क्लास का एक बार मैसेज करके पूश थी हूँ कि अज़िए पढ़ रहा था केला तो मैंने का चैप्टर रिवाइज ही करा देती हूं थोड़ा क्योंकि रिवीजिन तो जितनी बार भी कर लें अंडर्स के बच्चे उतना कम है कल आगे का टॉपिक पढ़ाएंगे जहां से आपका रहे गया है तो देखो यहां पे क्या होता है आटम्स और कॉर्णनर्स पे होते हैं तो आपका क्यूबिक यूनिट में एंगल्स का क्या स्टेटर सोता है एक कॉल टू वी कॉल टू सी और अलफा उकॉल टू बीटा उकॉल टू गामा उकॉल टू नाइन टी यह होता है तो देखो कुछ इस तरीके से बनता है simple cubic unit cell इतने दिन बाद तो class हुई है वच्छे active नहीं मिलकुल यह देखो यहां corners पर होते हैं तो कितने item हो गए 8 तो हम क्या लेंगे 8 item corners पर 1 by 8 equal to 1 item हो जाता है इसके अंदर एक simple unit cell किसी को पता है आप में जितने बच्छे class में किसी को माले मैं यह 8 क्यों आता है any idea 8 corners पर हो गए तो लेकिन 8 corners पर होता क्या है मैं एक atom में यह 8 unit cell standard present होता है देखो यह जो atom है न एक तो यह half होता है यह जो इसका 3D structure देखोगे तो आधा atom होगा तो पता है यह 8 क्यों लेते हैं 8 corner पर इसलिए लेते हैं जब आप इसका 3D structure देखोगे न तब आपको पता चलेगा कि किस तरीके से हम लेते हैं मैं attendance ले लेती हूँ क्योंकि मुझे लिखनी होगी कितने बच्चों ने class attain की थी तो फिलाल थो चारी बच्चे दिख रहे हैं मुझे खुश ठीक है तो इस तरीके से हमारे total item कितने आ जाते हैं इसमें one आ जाते हैं और अगर हम बात करें किस की बताओ किस की अगर body central की बात करें तो body central में कितने होंगे two होंगे ठीक है तो देखो अगर आप body center की बात करते हो total two होते हैं वैसे one होगा तो आप दोनों नहीं सही बोला है अपनी अपनी जगे तो देखो यह हमारे जो eight corner पे थे यह तो हमारे fix हैं इनका तो हम कुछ नहीं कर सकते हैं ठीक है एक हमारा center में भी होगा यह मार लो यह हमारा center में है ठीक है तो total हो गए हमारे eight तो हम यह लिख सकते हैं eight equal to one तो पहले से ही था तो एक और हो गया इसके अंदर तो total कितने हो गए टोटल हो गए दो खीक है अब आप अगर face center की बात करते हो FCC की तो उसके अंदर कितने होते हैं बताओ total seven नहीं बच्चा seven कैसे हो जाएंगे और फिर face वालों को add करेंगे न हाँ तो seven नहीं होंगे न total item आते हैं चार अब देखो कैसे होंगे eight तो corner पे हैं यह बाकी एक face यह एक face यह एक face यह और एक यह और एक यह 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 या फिर आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो एक उपर का face और जो नीचे का face है ठीक है न तो वो तो दोनों आ गए यह center में जो मैंने यहां पे रखें बीच में एक यह वाला एक इस face पे होगा एक सामने वाले face पे और एक इदर वाले face पे तो इस तरीके से क्या होंगे छे item होते है face पे और corner पे तो पहले से ही था eight corner है तो eight corner का item हो गया one अब छे face है छे face में एटम है तो एक कितना हो गया one by two समझ में आ रहा है मैं है खुश प्रकाश निलंबर है तो आप देखो फिर यहां पे क्या हो जाएगा कुछ इस तरीके से हो जाएगा corner की बात करें तो eight into one by eight तो यह हो गया one पहले से ही है अब face कितने है हमारे six है भही तो आपके six face के लिए कितना हो जाएगा six into one by two one by two होगा आधा तो total face कितने one two three four five and six तो six into one by two तो बच्चा बाटी कितना हो जाएगा यहां पे इसको अगर solve करोगे तो three तो total कितने हो गए four हो गए अब अगर हम बात करते हैं end center की तो देखो वही end center अब आप मुझे बताओ कि end center पर कितने face पे होते है आईडिया है किसी को मैं दो faces पर पर से जोटे alternating हाँ बिलकुल सही तो देखो यह तो हमारे eight corners के हो गए ठीक है और alternative दो face पे होते हैं तो हम एक item यहां रख सकते हैं और एक item यहां रख सकते हैं रख सकते हैं तो total item कितने आएंगे case में, corners के हो गए, corners पे हो गए, one by eight equal to one तो पहले से ही है अब दो corner के हो गए, one by two तो कितना हो जाएगा, end पे कितने हो गए, two into one two equal to one तो total item कितने हो गए, body center की तरह है, दो समझ में आया बच्चा? Yes, ma'am Good अब देखो, अब हम बात करते हैं अगर एफ उसकी, hexagonal की, तो hexagonal में कितने होते हैं, hexagonal unit cell और आपको पता है, is length पे कितना होता है, एक atom, one by four होता है is length पे, हमेशा ध्यान रखना, सरने पढ़ाया होगा यह सारी चीजें, ठीक है, मैं तो revision करा रही हूँ तो आपको फिर hard and fast पढ़ा रही हूँ वरना पूरा little explanation में समझा है, तो देखो, hexagonal में कुछ इस तरीके का diagram होता है, आपने देखा होगा, तो देखो, एक atom कहां हो गया इसके, एक यह रहा, दूसरा यह रहा, third, fourth, fifth and sixth, खीक है क्या, hexagonal में, और बीच में कितने होते हैं, three होते हैं, देखा है इसका diagram hexagonal का, और यहां पर भी इसके कितने हो जाएंगे, six, six, तो देखो, अगर इन दौनों के लिए निकालेंगे, तो पहले कितना हो जाएगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तो टोटल कितने हो गए, 12, तो 12 into one by six, ठीक है, तो कितना हो गए, two item हो गए, total, three तो बीच में already हैं, तो three into one equal to कितना हो गए, three, ठीक है, अब rank of hexagonal, अब इसके बीच में भी तो होगा, एक, एक item, क्यों, बोलो, होगा या नहीं, face पे भी होगा, पढ़िए यह चीज की नहीं पढ़ी बच्चा, अब यह कितना हो जाएगा, face पे अगर देखें तो, two, एक हो गया, one by two, equal to कितना हो गया, one, तो अब अगर आप, आप से कोई पूचे, total item of hexagonal कितना हो गया हमारा, 6 हो गया, देखो, two, three, और one, total कितने हो गया, six हो गया, समझ में आया, अंकित, हेलो अंकित, क्या हाल चाल, अंकित आप भी जेही में हो ना बेटा, अरे, class का link ही नहीं गया है बच्चों को, 12th वालों को, सिर्फ जेही वालों को गया है, इसलिए बच्चों ने class join नहीं किया है, बच्चा एक मिनट hold करो जड़ा, करता है, बच्चा थाँ को. झाल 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 एक मिनट बच्चा आरे वहां पे ना लिंक नहीं शेयर हुआ है इसलिए बच्चे जोईन नहीं कर रहे हैं वहीं मैसेज कर रहे थी एक सेक्ड़न और हुआ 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 है हाँ बच्चा पार्टी तो आपको समझ में आया यह किस तरीके से होगा झाल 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 बच्चों को लिंक पहुचा नहीं मैंने सेयर कर दिया उनको चलिए कहां ते हम बच्चा बाड़ी कल से नया टॉपिक पढ़ेंगे मस तरीके से धुम धड़ा के से अच्छे से टाइमली क्लाश जोयन करना अभी यह वाला डाउट किलियर हो गया ना पर उसके बाड मैं तुम्हें तुम्हें पर उसके बाड मैं तुम्हें आगी टॉपिक करा दूँगी अज़े क्या हुआ बच्चे जोयन करके हट के रहे हैं फर्स दे हो जाता है अच्छा गौरब को मारा गया हेलो गौरब रिशीका रिशीका अब लिंक नहीं गया था क्लास का लो मैं अरे तुम लोग ना जब भी कुछ ऐसा हुआ करें तो प्लीज मुझे कॉडिनेट किया करो मैं वही सोच रही थी कि बच्चों के बस लिंक नहीं गया है इसलिए उन्हें उन्हें नहीं करी है मैं कहरी बच्चे आ नहीं रहें पतानी क्यों और बाकी बच्चे आ हैं रिशिगा बतानी मामे प्रप्सक्ताव लिवाव नहीं तर कर ला ह्प्राव और भर उन्हें अ रहो मैं रिवाइज ही करा रही थी अभी तक बाकी रिशी का आपके contact में जितने भी बच्चे हैं उनको बोलना कि कल से regular class join करें और जेई वाले जो बच्चे हैं वो प्लीज जेई वाले sections में coordinate करो कि वो class join करें कल में नया topic पढ़ाऊंगी आज तो मैं यही पढ़ारी revise करा रही हू चेप्टर को लेकिन कल से नया topic चलेगा और जितने भी जेई के और नीट के questions आए हैं अभी तक previous year में advance में वो सारे question chapters related practice कराऊंगी तो please join करें class आप उनको inform कर देना बच्चों को ठीक है जेई और नीट दोनों के combined question में कराऊंगी 29 को I think जेई का paper भी है वी एमसी का पता है पता है कि नहीं बचा बाड़ी बताईए चलो अब देखो कि हम किस unit cell में parameters कैसे count करते हैं ये भी में revise करा देती हूं आपको unit cell according to किसी ने बताया नहीं कोई बात नहीं मैं test planner आपके साथ ना इस class के बाद एक बार आपके गुरूप में share कर दूँगी अदैंक नहीं मन की ट्वंटी नैंवि नहीं में पला किसी मंत की ट्वंटी ना इन विकिनले के लिए कोई नहीं वह मैं आपको गौरूप में share कर दूँगी साहिद अभी किसका हुआ था solid state आया था ना भी no ma'am solution ही आया था तो फिर solid state का होगा मैं आप दोनों को एक बार share कर दूँगी तो आप लोग date देख ले ना उसमें क्या लिखा हुआ है ठीक है तो देखो as length कैसे calculate करते है मान लो यह हमारा z axis हो गया और यह जो है हमारा इसको हमने माना x axis ठीक है तो यह हो गया मान लो हमारा a ठीक है तो a के सामने होगा alpha और मान लो इस axis को हमने माना b ठीक है तो इसके सामने just होगा हमारा यह वाली line b यानि कि beta यह b इसको b माना तो यह beta हो गया हमारा और फिर अगर आपने, ठीक है, इस पूरी लाइन को, ये वाली जो लाइन है, इसको माना C, तो जस इसके सामने हो जाएगा यहाँ पर गामा, इसको याद रखने के तरीके हैं, कि यह एलफा, बीटा और गामा क्या हैं, एक्जियल एंगल, ठीक है, यह पढ़ाया होगा सन्ने आपको, और A, B और C, बच्चा बाटी क्या है हमारा, एक्जियल, लेंग, किलियर है इतनी बार, ठीक है, तो इस तरीके से, यूनिट सेल के पैरामिटर्स को आप कैल्कुलेट करते हो, अब बच्चा बाटी, टोटल कितने पैरामिटर्स होते हैं, यूनिट सेल के, बताओ, सेवन, सेवन टाइपस ओफ पैरामिटर्स, कौन कौन सा होता है, कौन बताएगा यह मैम को, बताओ जरा, किसी को याद है, और ये तो बहुत इंपोर्टन्ट है भई, जेई में इसमें तीन चार कुश्चन आए हैं, ये याद होना चाहिए, इसके उपर जेई में कुश्च पूछे जा चुके हैं, प्लीज भई कुस्तो रिप्लाइ कर दो हाँ या ना, निरंबर, प्रकास, मैं है, कौरव, रिशीदा, जेई में भी पूछे गए हैं और नीट में भी, तो पहला क्या था, बताओ जरा, पहले परामिटर का नाम क्या है, पहले परामिटर का नाम क्य स्या क्यूबिक, और इसमें जो एक रामिटर होता है, वो क्या होता है, एक कोल टू बी, और बी कोल टू सी, और अगर हम इसके एंगल की बात करें, तो यहल्भाई क्या है, अब इसमें कितने यूनित सेल बन सकते हैं, इनके उपर बिलकोल लिप नो पूछन आता है, तीन, T तो simple, body center, face center, ठीक है, simple cubic, body center, face center, राई, दूसरा क्या है भई, बन, tetra goner, और अपने neat वाले बच्चों को तो मैंने trick भी कराई थी इसकी एक, ठीक है, अपका crest home mate करके, crest home mate करके इसको याद रख सकते, तो यहाँ पर क्या होता है, a equal to b, but b does not equal to c, तो angle क्या होंगे, alpha equal to beta equal to gamma equal to 90, तो इसमें total कितने बनेंगे, दो बनेंगे, कौन-कौन से बनेंगे, simple और body center, तो यह हमको याद होना थे, अगर तीसरे की बात करें तो third कौन सा है, orthorombic, क्यों, और यहाँ पर भई, कोई भी equal नहीं होता, a does not equal to b, does not equal to c, बट जो angle होते हैं, वो एक दूसरे के क्या होते हैं, equal होते हैं, 90 degree, यहाँ पर कितने बनेंगे आपके, four, सबसे ज़्यादा इसी में बनते हैं, orthorombic में सबसे ज़्यादा unit cell present होते हैं, four, तो देखो, जो total bravest होते हैं, इसनको क्या बलते हैं, bravest, जो total bravest lattice होते हैं, वो हमारे होते हैं, fourteen, और जो हमारे seven type of unit cell होते हैं, वो होते हैं, seven, ठीक है, according to parameter, fourth कौन सा है, किसी को याद है, monoclinic, इसको तो याद कर लो भई, यह तो गुट्टी है, तुमारी, इसके उपर हर साल question आता है, J, और NEET में, दोनों में, यह आपको on tips याद होना चाहिए, अब इसका angle कैसा होगा, A does not equal to, बोलो, B does not equal to, C, और alpha equal to कितना होगा, gamma equal to 90 degree, एक यह single angle होता, जिसमें आपका beta does not equal to 90 degree होता है, next, किसी को याद है next क्या है, आप लोग हो यहाद है, इसमें क्या होता है, A does not equal to, B does not equal to, C, and alpha does not equal to, equal to 90, चीक है, अब इसमें total कितने बंते हैं, तो इसके लाबा भी होता है, जा बेटा, मैं, जैसे आपने क्योबिक बाद, यह जो आपने लिखे हैं सारे, हमने दूसरी पे में किया है, सर ने दूसरे लिखवाए होए, तो ऐसे कोई particular serial नहीं है ना, याद करने का, हाँ, हाँ, particular serial नहीं है, हाँ, वो सर ने अपने तरीके से लिखवाए है, मैंने crust homemade करके लिखवाए है, जैसे crust homemade, वो तो याद करने का तरीका है, वो आप कैसे भी याद कर सकते हो, लेकिन लिखवाए सर ने यही होंगे seven, ऐसा नहीं है कि सर ने इससे अलग लिखवाए हूँ, हाँ, sequence अब teacher अलग लग तरीके से करा जाए दें, क्योंकि वो याद करने का तरीका दिखा सिखा देतें teacher, समझ गए? अब next कौन सा होगा बच्चा, next बताओ, hexagonal, hexagonal में क्या होगा? A, B, does not equal to, यह याद करने का तरीका हमें आपको पता हो ना चीए, अपने हिसाब से भी manage कर सकते हो, ठीक है न, वो कैसे भी याद कर लो, बट important यह है कि हमें याद होना चाहिए, क्योंकि इसके उपर आते हैं question, अब इसमें यह single है, जिसमें gamma आपका 120 degree होता है, ठीक है? ठीक है न, तो यहाँ आएगा gamma equal to 120 degree, अब लास्ट बचा, rhombohedral, तो यहाँ होता है, A equal to B, equal to C, and alpha equal to beta, equal to gamma, does not equal to 90 degree, ठीक है, इसमें भी कितना बनेगा हमारा, bravest one बनेगा, ठीक है? तो यह बहुत ही important series है, जो at any cost आपको हर हाल में याद होनी चाहिए, कल मैं तुम्हें सारे question दिखाऊंगी, जहीं में किस-किस तरीके के question जिन से पूछे गए हैं, अब अगर बचावाटी radius की बात करें, radius पढ़ाईए सबने, radius of atom, पढ़ाईए आपने radius of atom, तो इसको तो directly भी याद करें, सबने derivation कराया होगा तुमें, ठीक है, मैं तुम्हें direct लिखवा देती हूँ, कि अगर FCC की बात करें, इसका derivation है, तो कितना हो जाएगा, r equal to root 2a upon 4, यहां तुम्हें, मैंने भी पढ़ाया है अपने बच्चों को, तुम्हें सरने सारी चीज़ें पढ़ाई होंगी, कि अगर हम FCC की बात करें, तो इसका coordination number क्या है, इसके nevering atom कितने touch करते हैं, वो क्या है, ठीक है, इसकी radius क्या है, और इसका age length पर कितना atom होगा, यह सारी चीज़ें सरने कराई हैं कि नहीं कराई हैं? बोलो, कराई हैं ना? बोलो भई, तो देखो, यह मैंने डारेक्ट लिख दिया है, यह body central के लिए होगा, इनका age length कितना होगा, तो तो तुम्हें याद भी होगा ना, तब भी आप इसके directly question कर सकते हो, ठीक है, तो मैं सीधे से एक chart बना देती हूँ, वो आपको याद रहना चाहिए, यह बाकी detail में तो सर ने कराई दिया है, क्योंकि इतना बड़ा chapter है, तो एक दिन में तो परवीन में भी नहीं करा पाई गी, तो अगर इनकी rank की बात करें, देखो, rank, rank निकालना सिखाया है था सर ने, 8 by 2, 0 plus 1, 2, 1 करके एक formula होता है, सिखाया था की नहीं बताओ, simple kivic unit cell का rank 1 होता है, ठीक है, fcc का rank कितना होता है, 4 होता है, vcc का rank कितना होता है, 2 होता है, end central का rank कितना होता है, बचाबाटी 2, hexagonal का rank कितना होता है, यह मैंने अभी आपको बताया था, 6, यह सब कराया है सन्ये, लेकिन basically जो हम पढ़ते हैं, वो ज़्यादा तर इसके उपर आते हैं question, most probability, ठीक है क्या, यह सारी चीजें कराई होंगी सर ने आपको, फिर उसके बाद सर ने packing efficiency कराई थी आपको, क्या formula होता है packing efficiency का, volume occupied by atom by total volume, ठीक है, by total volume, unit cell, और अगर हमें packing friction रहेगे तो, अगर packing efficiency निकाल नहीं है तो, हम क्या कर देंगे, पूरा formula हमारा सेम ही रहेगा, atom, change क्या हो जाएगा बताओ, unit cell, into 100, यही तो कर देते हैं, भई अगर हमें packing efficiency निकाल नी हैं, तो volume occupied by atom, ठीक है, divided by total volume of unit cell, और अगर आपको packing efficiency निकाल नहीं है, तो into 100 कर देते हो, ठीक है, तो सबकी packing efficiency अलग-अलग आती है, ठीक है, मतलब 52.0% आपका simple qubit के लिए आती है, 68 something body central के लिए आती है, 74 something आपका किसके लिए आती है, FCC के लिए आती है, यह सब पढ़ाया है ना सन्ने आपको, बोलो बच्चा, बोलिये भई, यह सब्सक्राइब कर दिया करो भई, चैट सेक्शन में, ताकि परवीर मैं में को पता हो, आपने क्या पढ़ाया क्या नहीं पढ़ा, अब देखो फिर, मैं थोड़ा सा brief और दे देती हूं, कल मैं आपको defect वगएरा पढ़ाऊंगी, वहाँ से topic शुड़ू करोंगी कल आपका, यह थोड़ा से मैंने chapter का overview दे दिया, कि आप क्या-क्या पढ़के आयो, unit cell की length यह सब पढ़ाया होगा, फिर सरने पढ़ाया होगा तो मैं packing efficiency, तो यह तो 3D से packing efficiency start है यहाँ पर, फिर packing efficiency एक 1D भी होती है, ठीक है इस तरीके से ठीक है, 1D packing efficiency, तो packing efficiency में अगर आप coordination number निकालोगे, तो एक यह item और यह item इससे touch है, तो coordination number होगे इसका 2, ठीक है, फिर होती है आपकी, अगर आप 2 layer ले ले लेते हो, तो वो packing efficiency हो जाएगी आपकी 2D की, ठीक है, तो यहाँ पे इस item से अगर बात करें हैं, ठीक है न, तो आपका देखो, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह 6 item टच कर रहे हैं आपके एक तरीके से, तो यहाँ coordination number हो गया 6, ठीक है न, तो इस तरीके से packing efficiency होती है, अब 3D की packing efficiency की बात करें, तो देखो, यहाँ पे layer होती है double, एक layer नीचे होगी, एक layer ऐसे उपर होगी, तो यहाँ पे हम इसा, एक चीज ध्यान रखना है, जो जेई में सबसे ज़्यादा most important question है, नीट के लिए भी यह पूछा जाता है, कि अगर हम 3D packing efficiency पढ़ रहे हैं, तो 3D packing efficiency में, जो layer होती है, वो A type का arrangement होता है, और उसमें बनता क्या है, always आपको simple cubic unit cell मिलेगा, बहुत important question है, 3D packing efficiency में, layer के उपर, layer जब आप लगाते हो, तो always simple cubic unit cell मिलेगा आपको, ठीक है, और अगर आप type of crystal solid की बात करें, एक मिट, ये तो मैं topic बढ़ा चुकी हूँ, कैसे देखो, ये देखो जड़ा बच्चा बाटी ध्यान से देखना, ये layer A है, फिर इसके बाद भी ये layer A है, 3A layer A है और ये layer A है, यानि कि A layer के ऊपर, A layer इस तरीके से रखी हुई है, तो like that कुछ इस तरीके से layer है, फिर इसके ऊपर एक layer आ गई, समझ देओ ना, समझ पा रहाँ बच्चा, तो हमेशा आपको simple cubic cell मिलेगा, अब देखो कैसे, ये देखो, जैसे ये वाले मैंने यहां लिख दिया है, ये जो नीचे वाले bond, atoms हैं, ये वाले, जो यहां पे, वो second layer पर है, और जो ये वाले इस color के atom में, वो first layer पर है, तो इस तरीके से layer के ऊपर layer है, और layer के ऊपर layer होने से, हमें simple cubic unit cell मिलेगा, अब देखो आगे, ये important question है, डारेक्ट पूछा गया, आप अपनी notebook निकाल के, previous year के question देखना, आपको picture के लिए दिख जाएगी, अब देखो अगला topic, जैसे ये हैं, देखो, ये मैंने यहां पर भी diagram बनाया है, ये जो blue color से है, वो layer A है, और जो pink color से है, वो layer B है, तो यहां पर अगले diagram में, A, B और A, B और A, B layer हो गई, तो देखो, दो तरीके की layer यहां बन नहीं है, एक A layer और एक B layer, जब हम A, A layer ले रहे थे, तो आपको मिल रहे था, simple cubic unit cell, जब आप A, B layer ले रहे हो, तो कौन सा मिल रहा है, body central unit cell मिलेगा, समझगे बचाबाड़ी, ये एक करोड का question है, जब हम A, A type की layer ले रहे थे, तब हमको simple cubic unit cell मिल रहा था, जब हम A, B, A, B layer ले रहे हैं, तब हमें कौन सा मिलेगा, body central unit cell मिलेगा, सर ने बताया था ये, बोलो, ये इस माम, निलंबर, महेक, गौरब, और प्रकांद, बेटा, आप लोग क्यों नहीं answer कर रहे हैं, भई, आपको नहीं बताया क्या, तब वोइस नहीं आ रही है, आ रही है महेक, तुमारी आ रही है, मैं इनसे बूछ रही हूँ, गौरब से, प्रकांद से, निलंबर, रेशिका, आप लोगों को समझ में आ रहा है की नहीं आ रहा है, अब देखो कैसे मिलेगा, एक एटम ये, एक एटम ये, फिर इनके बीच में भी एक सेंटर में आ जाता है एटम, तो इसलिए हमें हमेशा इस केस में बॉड़ी सेंटर मिलेगा, अब अगर हम अगले केस की बात करें, तो देखो इस तरीके से ये फिर्स्ट लेयर है, और ये जो बीच में एटम है, वो सेकंड लेयर को रिपर्जन करेगा, अब देखो, केस टू की बात करें, तो केस टू में था 3D पैकिंग है हमारी, किसके लिए बात हो रही है, देखो, हेग्जागुनल के लिए हो रही है, तो हेग्जागुनल क्लोस पैकिंग में बच्चा, पहली लेयर में आपका क्या है, टेट्रागुनल वॉइट्स होंगे, तो देखो, वॉइट्स क्या होते हैं, जब हम दो Atom को ऐसे Arrange करते हैं और इसके उपर एक और Atom रखते हैं तो यह बीच में खाली Space बच गया है यह वाला यह खाली Space हमारा क्या होता है वाइड होता है ठीक हैना तो देखो हर किसी Atom के बीच में Woid Space आ रहा है तो इनको क्या बोलते हैं, वॉइट्स बोलते हैं, तो यानि कि जब भी 3D Packing Efficiency को आप पढ़ते हो, और Hexagonal Specially, उसमें आपके वॉइट्स भी मिलते हैं आपको, तो देखो, यहाँ पे होगा क्या, जैसे यह है, यह है Tetrahidal Void, तो Tetrahidal Void में, और First Layer Convert into the Tetrahidal Void, हम इसा पहली Layer Convert करती है Tetrahidal Void को, और अगर आप इसे Close कर दें, Close Tetrahidal Void बन जाए गई, तो देखो, यहाँ पे Open Tetrahidal Void था, यह वाला यह, यहाँ हमने Open Tetrahidal Void था, अगर हमने इसके उपर एक और Atom लगा दिया, रेंज कर दिया, तो यह Tetrahidal Void बन गया, Tetrahidal क्यों है, क्योंकि 1, एक, दो, तीन और चार, चार Atom टच कर रहे हैं, लेकिन उसके बीच में खाली Space है, तो उसको बोलते है, Close Tetrahidal Void Space, इसके उपर भी Question आता है आपका, अब देखो, अब आप इस Structure को जड़ा गवर से देखो, इसमें कुछ Atom इस तरीके से Arrange है, एक Atom ऐसे, फिर ऐसे, ठीक है और फिर उसके उपर, फिर एक Atom ऐसे, फिर एक Atom ऐसे और फिर उसके उपर, तो देखो, यहां तुम्हें दो तरीके के Voids दिख रहे हैं, एक तो आपका Tetrahidal Voids भी बन रहे हैं, देखो यह रहा, यह है आपका, टेट्रा हेडल और यह है आपका ओक्ट्रा हेडल तो ओक्ट्रा हेडल में आपके छे एटम टच करते हैं और टेट्रा हेडल में आपके फोर एटम टच करते हैं जस्त इमेजीनेशन, समझ आ रहा है बच्छा, हाँ मही, रिशिका, गौरब, प्रिकास और निलंबर, आप लोग क्लास में हो, या सिफ जोईन करके, समझ आ रहा है, अच्छा, चैट में दे रहे हैं, हाँ भी किया है, उन्होंने अंसर, ठीक है, तो इस तरीके से वॉइट्स का अरेंजमेंट पढ़ते हैं, और यह important है, question आता है, अब सबसे important देखो, यहाँ है, जो मैंने यहाँ point लिख रखा है, N atom packing efficiency, जब भी कभी N atom होगा, इसका मतलब यह है, total packing, ठीक है, N 2N tetrahidal, जब भी आपको total packing efficiency tetrahidal के लिए निकाल ली है, तो हम formula लगाते है, 2N, तो 2N का क् लगे, 2N tetrahidal void हमेशा, ठीक है, tetrahidal voids, यानि कि close को बताएगा, और अगर N octrahidal void की बात हो रही है, तो यह दो तरीके से बता सकता है, आपको, एक close और एक open, तो close और open बताता है, इसलिए इसका ratio लेते हैं, 2-1 का ratio, और N octrahidal void, तो N atom की packing efficiency दो तरीके से होती है, एक तो tetrahidal void औ एक होता है close और एक होता है open, दो तरीके के तुम्हारे voids मिलते हैं, तो देखो, अब 3D layer के लिए हमें क्या क्या चीज़े मिलेंगी, सारे important points मैंने या mention कर दी है, इन open tetrahidal void, अगर आपका open tetrahidal void है, तो AB AB layer होगी, hexagonal close packing है, तो 3D के लिए होगी, और hexagonal close packing में, alpha equal to beta equal to 90 होता gamma 120 degree होता है, यह हम पढ़ चुके हैं, इन octrahidal void की अगर बात करें, तो ABC ABC type की packing efficiency होगी, और cubic close packing में unit cell face central unit cell होगा, तो मतलब यह पूरी, ठीक है, voids की इस्तरी है, तो देखो, CCP के लिए, आपका 74% total आता है, coordination number 12 होता है, ठीक है न, as CCP के लिए भी packing efficiency, 74 होती है, coordination number 12 होता है, यह वो questions हैं, जहां से directly questions पूछे जाते हैं, अब अगर हम बात करें, coordination number of hexagonal unit cell की 12 होगा, बट यह most most important है, बच्चे इसमें गलती करके आते हैं, यह मैंने तुम्हें समझाया है, इसलिए नहीं हैं बच्चा क्योंकि यह सब तुम्हें आनंसर समझा चुके हैं, तो बस मैं chapter को थोड़ा final touch दे रही हूँ, ठीक है, कि यह यह चीज आप पढ़के आए हो, वरना मैं पूरा detail में explain करके इसको समझाती है, अगर नहीं पढ़ा होता हो, और coordination number of last upper layer, bottom layer atom, तो देखो अगर हम last upper layer की बात करने हैं, तो total 9 atom होते हैं, यह ध्यान डखना, hexagonal आप रहे थे इस तरीके से कुछ, तो यह कितने atom से touch था, इन तीन atom से भी touch था, लेकिन इनका relation इनके यहाँ वाले 6 से था फिर, यह जो यहाँ पर 6 atom थे, इसका relation इस से नहीं था, तो कभी भी अगर आपसे question पूचा जाए, directly यह question पूचा जाता है, कि coordination number of last upper layer, ठीक है, upper layer और bottom layer अ point दियान रखना जाए, ठीक है, तो मतलब इस तरीके से हम packing efficiency पढ़ते हैं, अब कल मैं तुम्हें जही के questions कराऊंगी, किस तरीके किस से questions आई है, ठीक है, और बाकी बच्चों को बोलें, तो मैं कल कराऊंगी ना, बेचा, आज बच्चे कम आए है, जो यह नहीं किया थे class, तो मैं इसलिए आज चेप्टर पूरा रिवाइस करा दिया है, डायरेक्ट, आज मैंने सिर्फ रिविजन करा है, कल मैं तो मैं तो मैं कुछ questions कराऊंगी, कल पढ़ाऊंगी different, तो भी ठीक है, कल मिलते हैं, कल बाकी बच्चों से प्लीज बोल देना एक बार, कि class time से join कर ले कल नया topic चलेगा, अपने group में inform कर देना, मैं भी parmasis drop कर देना, okay, bye everyone, have a nice day, you too, बच्चा